Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग social pharmacy का chapter number third nutrition and health हम लोग पढ़ रहे थे, ठीक है। पहला लेक्चर हम लोगों ने मैक्रो न्यूट्रिशन और माइक्रो न्यूट्रिशन के बारे में पढ़ा और उनसे यानी कि उन न्यूट्रिशन की कमी से होने वाली डेफिशिएंसीज के बारे में पढ़ा, ठीक है। दोनों ही अपने कोर्स में है। लेक्चर टू जिसके अंदर हम पांच टॉपिक कवर करेंगे, छोटे छोटे टॉपिक है। Importance of water and fibre in diet, इनकी क्या इंपॉर्टेंस है, balance diet का मतलब क्या होता है, इल इफेक्ट, इल मतलब होता है खराब, ill effect of junk food, calorificandnutritivevalueoffood and fortificationoffood. अगर आप लोगों का सिलेबस होगा तो पांच टॉपिक आपको उसमें दिखाई दे जाएंगे। स्टार्ट करें फटाफट, बहुत सिंपल है, बहुत बेसिक है आज के बारे में। ज्यादातर चीजें आप लोग जानते हो, बस एक बार आपको समझ लेना कि हाँ लिखना कैसे है ना, इतना मुझे पता है, आप लोग इतने समझदार हो, बेसिक बेसिक बातें जानते हो। आज का टॉपिक तो सब लोग जानते हो, मुझे पता है। पानी के क्या क्या फायदे हैं, ठीक है। अब साइंटिफिकली हो सकता है आपको कुछ बातें ना पता हो, लेकिन पानी के फायदे आप भी दो चार तो गिना ही सकते हो, है ना। तो देखो सबसे पहले क्या है, इट हेल्प्स क्रिएट सलाइवा। ये हमारा सलाइवा होता है, थूक बनने में हेल्प करता है। It regulate your body temperature, हमारे बॉडी का जो टेम्परेचर होता है, है ना, उसको रेगुलेट करता है, मेंटेन, कम ज्यादा करता है, बढ़ेगा तो घटाएगा, घटेगा तो बढ़ेगा, मेंटेन करता है ना। जैसे कि हम लोग बहुत तेज दौड़ रहे हैं, हमारी बॉडी गर्म होती है तो बहुत तेज पसीना निकलता है, और पसीना जो होता है, फिजिक्स पढ़ रखी होगी, पता है ना पसीना क्या करता है, कैसे हमारी बॉडी को ठंडा करता है पसीना। कमेंट करो फटाफट फटाफट कमेंट करो, पसीना जब निकलता है हमारी बॉडी कैसे ठंडी होती है, बताऊं मैं? एक दो तीन चार पांच, ओके। अब सुनो कैसे ठंडा करता है। हम सबको पता है हमारी बॉडी गर्म हो जाती है, जो पानी होता है वो गर्मी से उड़ जाता है, तो उस गर्मी को लेकर के पानी उड़ जाता है, पीछे क्या रह जाती है, ठंडक, ठीक है। तो यह इस तरह से हमारी बॉडी के टेम्परेचर को रेगुलेट कर रहा है। प्रोटेक्ट्स योर टिश्यूज, हमारे जो टिश्यूज हैं, है ना, वो ड्राई मतलब सूख ना जाए, उनको प्रोटेक्ट करता है। इट हेल्प एक्सक्रीट वेस्ट, जो हमारा वेस्ट होता है ना यूरिन के थ्रू, पानी पीते हैं तो यूरिन बनती है, और जो वेस्ट होता है बॉडी से बाहर निकलता है थ्रू पर्सपिरेशन। पर्सपिरेशन होता है पसीने से, यूरिनेशन यूरिन हो गया, एंड डिफिकेशन यानी कि जो हम लोग पॉटी करते हैं उसमें भी कहीं ना कहीं पानी का अंश होता है, तो वहां से बाहर निकलता है। It helps maximise physical performance, जो हमारी फिजिकल परफॉर्मेंस है, दौड़ भाग करते हैं उसमें हेल्प करता है, उसको मैक्सिमाइज करने की कोशिश करता है। इट हेल्प्स प्रिवेंट कॉन्स्टिपेशन, कब्ज नहीं होने देगा हम लोगों को। एड्स मतलब सहायक है किसमें, डाइजेशन में। It helps with nutrients absorption, nutrients को एब्जॉर्ब होने में हेल्प करता है। हम सबको पता है पेट के अंदर, मतलब हमारी बॉडी में जो भी काम हो रहा है ना, बिना पानी के नहीं हो सकता।
It helps you to lose weight, वजन कम करना तो पानी बहुत ज्यादा पियो, है ना, फैट वगैरह जो है बॉडी से बाहर निकलता है, ठीक है। It improves blood oxygen circulation, हमारी बॉडी में जो ब्लड ऑक्सीजन सर्कुलेशन है उसको इंप्रूव करता है। It helps keep skin bright, हमारी स्किन में ग्लो लेके आता है, चमक लेके आता है। It helps fight off illness, यानी कि लगभग कह सकते हो हमारी बॉडी में जितने काम हो रहे हैं उन सब में पानी का रोल है। तो लिख लो कोई भी, बारह मैंने बता दिए, क्वेश्चन डायरेक्टली आएगा, ठीक है। तुम्हारे पास वाई इज वाटर इंपॉर्टेंट, हमारे लिए पानी क्यों इंपॉर्टेंट है। दो नंबर में आएगा चार पॉइंट देने हैं, तीन नंबर में आएगा तो छह पॉइंट देने हैं, और अगर ज्यादा याद है तो ज्यादा लिख दोगे ये। Now importance of fibre, fibre क्या होता है ना, फाइबर्स, फाइबर जो होता है इसे हम रफेज भी कई बार कह देते हैं। रफेज का थोड़ा सा जो रफेज खाते हैं उनमें फाइबर खूब सारा होता है, यानी कि जब हम खीरा, ककड़ी ये सब चीजें खाते हैं, ठीक है, रेशेदार जो सब्जियां खाते हैं, ठीक है, तो फाइबर्स हमारे लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। तो क्या कह रहा है, द कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट, कॉम्प्लेक्स मतलब जटिल, एक जो कार्बोहाइड्रेट सिंपल होता है ग्लूकोज, फ्रक्टोज, है ना, और एक जटिल बहुत ज्यादा उसके अंदर बड़ा कॉम्प्लेक्स मतलब बड़ा कार्बोहाइड्रेट होता है, दैट आर नॉट डाइजेस्टेड, ध्यान रखना। अच्छा डाइजेस्ट नहीं हुआ तो मतलब पेट खराब होगा ना, ये हमारी बॉडी में जाकर डाइजेस्ट नहीं होते हैं, ठीक है, बाय द ह्यूमन एंजाइम, हमारा जो एंजाइम होता है इनको तोड़ नहीं पाता है, and are collectively referred to as dietary fibre, इनको हम लोग क्या कहते हैं, डाइटरी फाइबर्स कहते हैं। अब तुमने देखा होगा, आ, थोड़ा सा मेडिकल बात करें, थोड़ा सा गंदा लगेगा, हम लोग बहुत सारी गंदगी जो होती है, वेस्ट होता है, हम लोगों के पॉटी से बाहर निकल जाता है। वो क्या होता है, यही डाइटरी फाइबर्स हैं, है ना, ये पचे नहीं है, हमारी बॉडी इनको हमारे एंजाइम तोड़ नहीं पाती है, तो ये हमारी बॉडी से बाहर निकलते हैं, लेकिन ये हमारे लिए बहुत ज्यादा हेल्पफुल होते हैं, ठीक है, ठीक है। These include cellulose, देखो ये देखो ये वर्ड आया सेलुलोज। अब सेलुलोज कहां पाया जाता है, हरे पत्तों के अंदर सेलुलोज बहुत ज्यादा होता है, इसलिए कहा जाता है हरी सब्जियां खाया करो। अब एक सवाल, फिर से एक सवाल, बताओ कच्ची सब्जियां हम लोग क्यों नहीं खा सकते? फटाफट, कच्ची सब्जियां हम लोग क्यों नहीं खा सकते? आंसर दो फटाफट कमेंट्स में। ओके बताओ। ओके, कच्ची सब्जियां क्यों नहीं खा सकते? क्योंकि जो प्लांट होते हैं, प्लांट सेल होता है, उनका सेल वॉल होता है, है ना, प्लांट सेल वॉल होती है। सेल वॉल किसकी बनी हुई होती है? सेल्यूलोज की। और सेल्यूलोज को पचाने वाला कोनो कोई भी एंजाइम हमारी बॉडी में नहीं है, लेकिन इस सेल्यूलोज को जो गाय, भैंस, बकरियां हैं उनकी बॉडी में होता है पचाने का सिस्टम, तो वो आराम से हरी घास चरते हैं और पचाते हैं, ठीक है। तो ये सेलुलोज क्या हो गया, अब याद रख लो, अच्छा प्लांट सेल वॉल में सेलुलोज पाया जाता है, अच्छा ये फाइबर है, खत्म कहानी, फाइबर, सेलुलोज। हेमी सेलुलोज, सेलुलोज का आधा सेलुलोज है, आधा कुछ और है। पैक्टिन, लिग्निन, गम्स, म्यूसिलेज, अब है ना ये सब क्या होते हैं, प्लांट्स के अंदर के पाए जाने वाले केमिकल्स होते हैं। ये सब क्या है, फाइबर्स हैं तो फाइबर्स के नाम याद कर लो, सेलुलोज तो पक्का याद रहेगा, नाम याद रहेगा ना, ठीक है। Some of the fibres are digestible by the enzymes of intestine, intestinal bacteria. Exam, example क्या है, पैक्टिन्स एंड गम्स। कुछ फाइबर्स डाइजेस्टिबल होते हैं, ठीक है। ये प्रिवेंट करते हैं कॉन्स्टिपेशन, हमारे को कब्ज नहीं होने देते हैं। Fibre help to maintain the normal motility of gastrointestinal tract and prevent constipation. Normal motility, constipation पता ना कब्ज जैसी, मतलब सवेरे सवेरे प्रेशर करने गए, जब पेट अच्छे से साफ होता है तो बड़ा रिलैक्स होता है, <laughs> और जब अच्छे से साफ नहीं होता तो लगता है भारी भारी शरीर है, भरा भरा सा है, तो उसी को कब्ज कहते हैं, ठीक है। अब मोटिलिटी से क्या मतलब है, तो मोटिलिटी से मतलब ये है कि हमारी जो, अ, वो होता है, क्या कहते हैं, अ, शायद लास्ट का स्ट्रक्चर पता होगा तुम लोगों को, इस टाइप से रहता है ये, ठीक है। ये क्या होता है, रेक्टम होता है। रेक्टम जहां पर सारा का सारा गंदगी यानी कि जो वेस्ट है, खाना ना खाया है, पॉटी के रूप में, फीसेस के रूप में इकट्ठा हो गया है, यहाँ पे ये बंद सा रहता है ये, ठीक है। अब इसमें क्या है, रेक्टम में ना मोशंस होते हैं, रेक्टम में इसकी दीवार में यहाँ पे मोशंस होते हैं, तो जो मोशंस होते हैं उस मोशन से इसको प्रेशर लगता है और ये बाहर आता है, दैट इज कॉल्ड मोटिलिटी, है ना। इसी को हम लोग क्या कहते हैं, मोटिलिटी कहते हैं। आगे आते हैं, ठीक है, क्लियर होगा मोटिलिटी। एलिमिनेट बैक्टीरियल टॉक्सिन्स, ठीक है। फाइबर का अब देखो यहां पर कहीं ना कहीं, अ, थोड़ा सा कह सकते हैं मिक्सअप सा हो गया, आ, यहां पर नोट कर लेना सब लोग ध्यान से, ये क्या हो गई, इसकी डेफिनेशन हो गई है कहीं ना कहीं, ठीक है ना। ये इसका क्या हो गया है, एग्जाम्पल हो गया, बच्चे कई बार समझ नहीं पाते हैं, और ये कहीं ना कहीं थोड़ा सा हो गया, ये तुम लोग पक्का लिखना। डेफिनेशन, फाइबर्स क्या है, डेफिनेशन, एग्जाम्पल, और यहां पर क्या हो गया, ये एक तरह से इसका फंक्शन आ गया, फंक्शन कह लो, इनका रोल कह लो, ठीक है। क्या क्या रोल आ गया, कॉन्स्टिपेशन नहीं होने देते, एलिमिनेट बैक्टीरियल टॉक्सिन, जो बैक्टीरिया का टॉक्सिन वगैरह होता है उनको निकालने में हेल्प करते हैं। फाइबर एब्जॉर्ब कर लेते हैं लार्ज क्वांटिटीज ऑफ वाटर, पानी का बहुत ज्यादा मात्रा ये अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेते हैं, जैसे कि रुई होती है ना, अपने अंदर पानी बहुत ज्यादा एब्जॉर्ब कर लेती है। And also the toxic compound produced by intestinal bacteria, और पानी एब्जॉर्ब करते हैं तो उसी के सहारे जितना हार्मफुल टॉक्सिन होता है जो कि बैक्टीरिया प्रोड्यूस करती है वो भी एब्जॉर्ब हो जाता है। That lead to increase faecal mass, इससे क्या होता है, पानी एब्जॉर्ब किया तो फूला फूला हो जाता है फीकल मास, यानी कि जो मैंने बताया था हमको, जब तक यहाँ पे पूरा भरेगा नहीं तब तक हमको प्रेशर का फील नहीं आता है, तो जब पानी एब्जॉर्ब कर ले तो फील भरा भरा सा लगता है ये, ठीक है। उसकी वजह से क्या होगा, मास बढ़ जाता है एंड इजियर एक्सपल्सन।
इस तरीके से क्या होता है, बॉडी से वो आसानी से बाहर निकल पाता है। नाउ डिक्रीज जीआईटी कैंसर, ये हमारा गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट के कैंसर्स को भी कम करता है। The lower incidence of cancers of G, GIT tract, example colon या रेक्टम, पता है ना बॉडी के पार्ट होते हैं कोलोन और rectum, in vegetarian compare to non vegetarian is attributed to dietary fibre. अगर हम बात करें जो लोग वेजिटेरियन है, सिर्फ खाना खाते हैं, खाना तो सब खाते हैं, खाना मतलब सिर्फ सब्जियां वगैरह खाते हैं, उनके अंदर जीआईटी कैंसर कम होता है कंपेयर टू जो नॉन वेजिटेरियन होते हैं, ठीक है, जो मांस मछली वगैरह खाते हैं ज्यादा, उनके अंदर संभावना ज्यादा होती है। इंप्रूव ग्लूकोज टॉलरेंस, है ना, ये ग्लूकोज की टॉलरेंस को इंप्रूव करते हैं। Fibre improve glucose tolerance by the body, this mainly done by diminish the rate of glucose absorption from intestine, ठीक है ना। तो rate of absorption of glucose जो होता है उसको ये लोग क्या करते हैं, कम करते हैं। Reduces plasma cholesterol level, low cholesterol level को भी इन्होंने क्या कर दिया, कम कर दिया, यानी कि हमको कहीं ना कहीं फैट रिड्यूस करने में भी हेल्प कर रहा है। Fibre decreases the absorption of dietary cholesterol from the intestine. Fibre binds with the bile salt, bile salt कहां से निकलता है हमारे, कहां से निकलता है, गॉल ब्लैडर से, ठीक है ना। रिड्यूस देयर एंटेरोहेपेटिक सर्कुलेशन, और इससे क्या होगा, लिवर के अंदर उसका सर्कुलेशन कम हो जाता है। Causes increase degradation of cholesterol, cholesterol को बड़ी तेजी से तोड़ता है ये। सेटाइटी वैल्यू, सेटाइटी का मतलब होता है संतुष्ट। Fibre significantly add to the weight of the food stuff, है ना। फाइबर क्या करता है, खाने के वजन को बढ़ाता है। Ingested and gives a sensation of stomach fullness, इससे हमारा पेट क्या भरा भरा लगता है, हमको लगता है हाँ पेट भर गया तभी संतुष्टि मिल जाती है। इससे क्या होता है, फाइबर जितना ज्यादा फाइबर की चीजें खाएंगे, खाना कम खाएंगे, जो लोग मोटे लोग होते हैं इसलिए उनको कहा जाता है कि फाइबर वाली चीजें ज्यादा खाएं। तो फाइबर क्या है, बॉडी को तो लगता नहीं है, केवल फुलनेस का एहसास देगा कि पेट भर गया और कैलोरी हमारी बॉडी में कम जाती है। तो कहीं ना कहीं यहां से लेकर यहां तक इसका एग्जाम्पल हो गया, डेफिनेशन होगी, और यहां से लेकर यहां तक ये सब इसके क्या है, इंपॉर्टेंस है, इसकी क्या है, फंक्शंस है, किसके, फाइबर के, ठीक है। कुछ और एक्स्ट्रा होंगे, बहुत सारे होते हैं, मेन मेन यहाँ पर ये मैंने लिख दिए हैं, और तुम लोग इसको यहाँ पर क्या करना है, अब मेन मेन हेडिंग पहले याद करनी है, उसके अंदर का तो फिर बाद में आराम से याद होता रहेगा। क्लियर है, चलें आगे। पहला पॉइंट खत्म, वाटर की और फाइबर की इंपॉर्टेंस हमने समझ ली। अब आते हैं balance diet. ये balance diet क्या चीज है, बचपन से पढ़ते आ रहे हैं balance diet, balance diet. तो देखो balance diet का सीधा सा मतलब क्या होता है, हमारी बॉडी को बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स चाहिए। जैसे कि न्यूट्रिएंट्स की बात बता दूं मैं, कार्बोहाइड्रेट चाहिए, प्रोटीन चाहिए, फैट चाहिए, विटामिन चाहिए, मिनरल चाहिए, बहुत सारी चीजें चाहिए, है ना।
तो अब हम लोग मान लो खाना खा रहे हैं, केवल कार्बोहाइड्रेट ही खाए चले जा रहे हैं। जैसे गांव का आदमी क्या खाता है, ज्यादातर आलू रोटी खाता है, है ना, गांव के आदमी आलू बहुत होता है गांव में, ठीक है, या फैट बहुत ज्यादा खा रहे हैं, तो वो क्या है, बैलेंस नहीं है। हमारी बॉडी में आ, हर एक चीज उतनी मात्रा में जानी चाहिए जितनी हमको जरूरत है, और सबका जो वो है क्या कहते हैं, सबका मिक्सचर जाना चाहिए, यानी कि हमारी बॉडी में सारी चीजें जानी चाहिए मिली जुली। सीधी सी बात यह है, सब जाना चाहिए हमारी बॉडी में मिली जुली, बहुत ज्यादा नहीं जाना चाहिए वरना टॉक्सिसिटी हो सकती है। बहुत ज्यादा फैट खा लो तो मोटापा आ जाता है, बहुत कम नहीं जाना सक नहीं जाना चाहिए ना, बीमारी हो सकती है, कोई डिजीज लग सकती है या कमजोरी आ सकती है। तो बस यही है balance diet, इसी को अपना हिंदी में बना के लिख लो। आओ समझे। अब balance diet is one that contain, balance diet वो है जो अपने अंदर रखती है all the essential elements. Essential मतलब जरूरी, सारे के सारे जरूरी elements that the human body need, जिसकी की ह्यूमन बॉडी को जरूरत है, ठीक है ना। तो balance diet के अंदर वो सारे तत्व पाए जाते हैं जिसको ह्यूमन बॉडी के अंदर, ह्यूमन बॉडी को जिसकी जरूरत है, ठीक है। द सेवन कंपोनेंट, सात कंपोनेंट है सबसे ज्यादा जरूरी of balance diet are carbohydrate, protein, fat, ये तो तीन सबको जानते होंगे, vitamin, mineral, fibre and water. सात कंपोनेंट balance diet के याद रखोगे, ओके। और न्यूट्रिशियस, एक न्यूट्रिशियस जिसके अंदर सारे न्यूट्रिएंट पाए जाएं। वेल balance diet एक अच्छी जो जिसमें एकदम बैलेंसिंग हो, कोई चीज बहुत ज्यादा नहीं, बहुत चीज कम नहीं। Lower the risk of disease, जो लोग balance diet खाते हैं उनके अंदर डिजीज होने की संभावना कम होती है। एंड इनहेंसेस, इनहेंसेस मतलब बढ़ा देता है जनरल health, हमारी जनरल health को इंप्रूव करता है, इनहेंस कर देता है। क्लियर है बातें, बात समझ में आ रही है। अब देखते हैं बेनिफिट्स ऑफ balance diet. अब भाई balance diet खाएंगे बीमारियां नहीं होंगी, इम्यून सिस्टम अच्छा रहेगा, वेट कंट्रोल रहेगा, है ना, तमाम चीजें हैं वो मन से बना के भी लिख सकते हैं। May help you live longer, तुम लंबे समय तक जिंदा रहोगे। Keep skin, teeth and eye healthy, लो नाम बदल दिए, चाहे पूरी बॉडी हेल्दी कह लो या कुछ पार्ट ले लिया। सपोर्ट्स मसल, जो हमारी बॉडी की एक एक चीज है ना, आंखें को अच्छी कर देगा, स्किन ग्लो करेगा, दांत मजबूत रखेगा, है ना, हमारे मसल्स को अच्छा रखेगा, इम्यूनिटी अच्छी कर देगा, बोन्स अच्छी कर देगा। तो हमारी बॉडी के एक एक पार्ट को लेकर के हम बता देना है कि ये सारे बेनिफिट है। डिजीज, हार्ट की डिजीज को कम रखेगा, डायबिटीज नहीं होने देगा, ठीक है, कुछ कैंसर से हमें बचाएगा, ठीक है। Support healthy pregnancies and breast feeding, जो प्रेगनेंसी हेल्दी, हेल्दी प्रेगनेंसी कौन सी मानी जाती है, जो नॉर्मल हो जाए और बच्चा और माँ दोनों स्वस्थ रहें, है ना। बच्चा बहुत ज्यादा वीक नहीं है, देखा होगा जब खाना पीना सही से नहीं मिलता बच्चे तो बच्चे एक एक डेढ़ डेढ़ किलो के होते हैं, वो वीक बच्चे कहलाते हैं, ठीक है। Help the digestive system function, और जो डाइजेस्टिव सिस्टम के फंक्शन को हेल्प करेगा। तो ये देखो बेनिफिट कितना आसान है, देख लो अरे यार ये तो सारी वही चीजें हैं, बस हमको पॉइंट बना करके लिख देने हैं, है ना। चीजों को समझ लेना है, ये social pharmacy समझ लो, मन से बना देना, फिर रटना नहीं बैठ जाना इसको। बात समझ में आ रही है?
अब समझ लो RDA recommended dietary allowance. अब क्या हुआ भाई, इंसान तो इंसान है, पहले आदि मानव था, खाए जाओ खाए जाओ, है ना, वो तो दिन भर अपना दौड़ भाग करता था, शिकार करता था, खाता था, दिन भर थकता ही रहता था। अब क्या हो गया, आदमी का बैठने वाला भी काम हो गया है, तो उसमें क्या हो गया है, आरडीए एक संस्था बनी अपनी, वो एक डाइट अलाउ करती है कि एथलीट के लिए कितनी मात्रा में रोज सारी चीजें कितनी लेनी है, एक मॉडरेट इंसान जो है नॉर्मल भागदौड़ करता है उसे कितना खाना है, एक इंसान 24 घंटे बैठा रहता है, बैठे का ही काम है, वर्कआउट बिल्कुल नहीं करता है, वो कितना उसको डाइट चाहिए, कितनी मात्रा में उसे प्रोटीन लेनी है कम से कम और ज्यादा से ज्यादा। तो बस वही है रिकमेंडेड, क्या रिकमेंड किया गया है, डाइटरी अलाउंस कितना अलाउड है, ठीक है। तो section 22 of food and safety standard FSS act 2006 में आया था ये, ठीक है। इस एक्ट के थ्रू इसके सेक्शन 22 में बताया गया है, ये अलाउ करता है the use of vitamin and minerals और amino acid in amount not exceeding. ये अलाउ करता है कि विटामिन मिनरल और अमीनो एसिड का जो अमाउंट होना चाहिए वो नॉट एक्सीडिंग, किससे ज्यादा नहीं होना चाहिए, exceeding the recommended dietary allowance. जितना यहां बताया गया है आरडीए में उससे ज्यादा नहीं खाना है, अदरवाइज ज्यादा खाने से भी दिक्कत हो जाएगी। क्लियर है? फॉर इंडियंस, इंडियंस के लिए इन फंक्शनल फूड, फंक्शनल फूड मतलब जो हम लोग रोजमर्रा में खाते हैं, foods for special dietary uses, हम लोग जो रोजमर्रा में खा रहे हैं या कुछ स्पेशल डाइट खा रहे हैं हम लोग, है ना। ये नहीं कि अब पूरा दिन हमको मिल गया कि हाँ पूरा दिन सेब ही सेब खाए चले जा रहे हो, पूरा दिन केला ही केला खाए चले जा रहे हो, गलत है, ठीक है। या हम न्यूट्रास्यूटिकल्स खा रहे हैं, अब न्यूट्रास्यूटिकल्स है ना, हम लोग कहाँ पढ़ रहे हैं डिटेल में, कहाँ आएगा, यहाँ पे भी आएगा थोड़ा सा, और डिटेल में कहाँ आने वाला है, कोग्नोसी में, ठीक है ना। एंड हेल्थ सप्लीमेंट है ना, कैप्सूल लेते हैं हम लोग विटामिन बी के या विटामिन के, तो कोई भी चीज जो हम ले रहे हैं विटामिन के कैप्सूल भी ऐसे नहीं ले रहे हैं कि हमारी जो हम पता डाइट में भी खा रहे हैं और उसका कैप्सूल भी खा रहे हैं तो मात्रा हमारी बढ़ गई विटामिन की, तो वो दिक्कत कर जाएगी। क्लियर है? तो आरडीए के अकॉर्डिंग इससे जो आरडीए में कहा गया उससे ज्यादा नहीं होना चाहिए। The food safety and standard regulation 2016, ठीक है, रेगुलेशन आया था, ये स्टैंडर्ड एक्ट था। Also specify additions of nutrients in quantity not exceeding RDA as specified by ICMR, Indian Council of Medical Research, and in such case, तो कह रहा है जो रेगुलेशन आया था उसने भी स्पेसिफाई किया addition of nutrient and quantity not exceeding RDA, कि न्यूट्रिएंट्स और क्वांटिटी जो है आरडीए के हिसाब से कंफर्म कर दे कि आरडीए का एकदम बेस्ट है, उसके ऊपर नहीं जाना है, और स्पेसिफाइड किया गया आईसीएमआर के द्वारा। इसका फुल फॉर्म इंपॉर्टेंट है, Indian Council of Medical Research. And in case standards are not specified, अगर किसी खाने का स्टैंडर्ड मेंशन नहीं है कितना लेना है कितना नहीं लेना है, the standards laid down by international food standard body namely Codex, जो इंटरनेशनल फूड स्टैंडर्ड बॉडी है कोडेक्स, शैल बी अप्लाई। अगर इसमें कोई चीज मेंशन नहीं है तो हम कोडेक्स के हिसाब से खाना पीना अपना करेंगे। यानी कि खाना पीना जनरली कौन करते हैं ज्यादातर, ये कहां देखा जाता है, जो लोग एथलीट होते हैं या फिर जो लोग बीमार होते हैं। अदरवाइज नॉर्मल इंसान तो अपना खाता पीता रहता है, कोई दिक्कत नहीं आती है।
क्लियर है, है ना। बड़े-बड़े लोग भी इसको फॉलो करते हैं, है ना, लंबा जीने के लिए अगर balance diet खाएंगे तो एक लंबी जिंदगी आप जी सकते हैं। अब यहां पर क्या है, थोड़ा सा तुम्हें कुछ खास खास चीजें याद रखनी पड़ेंगी, जैसे कि ठीक है, अब मैंने क्या कहा, सेडेंट्री वर्क, आप बिल्कुल आदमी बैठा रहता है, मॉडरेट, एक मॉडरेट का याद करोगे, ठीक है, एक मॉडरेट आदमी है। मॉडरेट का मतलब क्या हो गया, जैसे कि ऐसा समझ लो <clears throat> कोई इंसान जो छोटा मोटा काम कर रहा है, ऑफिस का वर्क है, अपना <clears throat> उठना बैठना, ठीक है, हैवी वर्क है ना, लेबर हो गया या कोई एथलीट एक्टिविटी कर रहा है, तो तीन कैटेगरी तोड़ी गई है। अब तुम लोग सारे याद करने मत बैठना। सबसे पहले किसका याद करोगे, एवरेज बॉडी वेट कितना है 60, और विटामिन ए में रेटिनॉल कितना लेना है 600 माइक्रोग्राम पर डे, और बीटा कैरोटीन कितना लेना है 4800 माइक्रोग्राम पर डे, ठीक है ना। Thiamine, riboflavin, niacin, vitamin B six, ascorbic acid, dietary folate और विटामिन बी ट्वेल्व, इन सब की जो ये रिकमेंडेड डाइट है ये क्या कर लोगे, याद कर लोगे। इसी तरह वुमेन की कैटेगरी है, वुमेन जो बिल्कुल काम नहीं करती हैं, वुमेन जो मॉडरेट वर्क करती हैं, ठीक है, जो बहुत हैवी वर्क करने की एथलीट आ जाएंगी, प्रेग्नेंट वुमेन और लैक्टेटिंग जो अपने बच्चों को दूध पिला रही हैं, ठीक है ना। तो ये जीरो से सिक्स मंथ है, सिक्स से ट्वेल्व मंथ है। तो तुम लोग किसका याद करोगे, इसका याद करोगे, ठीक है ना, जरूरी है, एग्जाम्पल देने में काम में आएगा, ठीक है, और पूछ भी सकता है। इसी तरह इन्फेंट्स जो मेन मेन है उनको तो याद करना ही करना है। इन्फेंट्स जीरो से छह मंथ वाले हैं और छह से बारह मंथ वाले, इसमें जीरो छह वाले याद कर लोगे। चिल्ड्रन कौन से याद करोगे, चार से छह साल वालों का। फिर बॉयज का दस से बारह, गर्ल्स का दस से बारह, किसी एक का याद कर लोगे। फिर सबके एज के हिसाब से क्या है, डाइट में थोड़ा थोड़ा चेंज आता है, तो कोई एक इसमें याद कर लोगे। तेरह से पंद्रह साल वाले याद कर लेना बॉयज के और गर्ल्स के, ठीक है। ये तुम्हारा आरडीए की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास यहाँ पर, ठीक है, ये हम लोग यहाँ पर दे सकते हैं इसको। नेक्स्ट हमारे पास देखो यहाँ पर क्या है, फिर से मेन आ गया, यहाँ पर हमारे पास क्या है, protein, visible fat, calcium, iron, zinc और मैग्नीशियम, यानी वही सब चीजें हैं, बस पीछे क्या था यहाँ पर विटामिन के बारे में था जिक्र, यहाँ पे किसके बारे में जिक्र है, प्रोटीन, फैट और कैल्शियम वगैरह के बारे में जिक्र है, ठीक है। फिर vitamin, vitamin D, E, K, biotin और पैंटोथेनिक एसिड, इनके बारे में जिक्र है। फिर हमारे पास मिनरल्स, ये कौन आ गए यहाँ पर, मिनरल्स, क्लोराइड, ठीक है, क्रोमियम, कॉपर, आयोडीन इंपॉर्टेंट है, मार्क कर लेंगे इसको, ठीक है, मैग्नीज, मॉलिबेडनम, ठीक है, देन फॉस्फोरस नहीं, पोटेशियम, सेलेनियम, सोडियम ये आ गया इंपॉर्टेंट। तो ये खास खास जो है इनको पक्के से याद कर लोगे, इनकी वैल्यू को पूछ सकता है, ठीक है, आ सकती है। अमीनो एसिड ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आ, कितनी है, आठ से नौ दे रखी है ये, ठीक है ना। आरडी के अकॉर्डिंग मिलीग्राम पर केजी है ना, पर डे कितना लेना है ये हमको यहां पर दे रखा है। तो सारे याद नहीं करेंगे, ठीक है, फिलहाल धीरे धीरे करके याद करना स्टार्ट करेंगे। मैंने कहा ना कुछ खास खास जो हम लोग को पता ही, अच्छा आयोडीन तो खाते ही खाते हैं, इसके बारे में पता ही है, क्लोराइड पता ही है इसके बारे में, कॉपर के बारे में चाहिए चाहिए होता है, हमको पता है कॉपर जरूरी है, सोडियम के बारे में साल्ट में होता है तो चाहिए होता है। तो ये जो खास खास चीजें हैं इनको तुम लोग पहले याद करोगे और बाकी चीजों को बाद। ये तो खैर विटामिन डी वाला है, डी हो गया, इंपॉर्टेंट हो गया अपना, ठीक है ना। बात समझ में आ रही है? सारे एक साथ याद करने मत बैठ जाना। चलें आगे, नेक्स्ट आते हैं। तीसरा आ गया ill effect of junk food, ठीक है ना। तो टॉपिक हमारे दो खत्म होते हैं, तीसरा आ गया ill effect of junk food. Junk food पता है ना, जंक फूड क्या होते हैं, क्या होते हैं जंक फूड, है ना। जंक फूड क्या होते हैं, तुम्हारा समोसा हो गया, जो तुम बाहर का तला भुना खाते हो, मोमोस हो गया, ठीक है, तुम्हारा फिंगर हो गया, ठीक है, ये है जंक फूड, ठीक है। बाहर का खाना जंक फूड में नहीं आता है, लेकिन हाँ बाहर का खाना खाना मतलब प्रॉपर खाना, आप दाल रोटी चावल खा रहे हो वो जंक फूड नहीं है। ये सब चीजें जंक फूड में आती है, इसको खाकर जब आप अपना पेट भर रहे हैं तो ये जंक फूड में आ जाता है। अब प्रॉपर समझते हैं साइंटिफिकली कि आखिरकार जंक फूड क्यों कहा गया है, ठीक है। जंक होता है कबाड़, जंक क्या होता है, कबाड़। जंक क्या होता है, कबाड़, ठीक है। तो कह रहा है junk food is an informal term, informal term है मतलब फॉर्मल नहीं है, इनफॉर्मल है, ऑफिशियल नहीं है। अप्लाई टू सम फूड, कुछ खाने के लिए हम लोग इसको बोल देते हैं, कुछ खाने के लिए इनका इस्तेमाल होता है। That are perceive to have, जिसको हम ये मानते हैं लिटिल और नो न्यूट्रिशनल वैल्यू, जिसके अंदर किसी भी टाइप की तो बहुत थोड़ी या नो न्यूट्रिशनल वैल्यू, कोई भी न्यूट्रिएंट्स नहीं है उसके अंदर, उसकी न्यूट्रिशनल बेनिफिट नहीं है, उसको खाने से सेहत नहीं बनेगी। पेट तो भरेगा, भूख मिट जाएगी, लेकिन सेहत नहीं बनेगी, ठीक है। और to produce with nutritional value, या उसके अंदर न्यूट्रिशनल वैल्यू है but which has also have ingredient considered unhealthy. Nutrients भी होंगे उसके अंदर, मान लिया होगा उसके अंदर, लेकिन साथ साथ में उसको खाने के साइड इफेक्ट भी होंगे, अनहेल्दीनेस भी होगी उसके अंदर। व्हेन रेगुलरली ईटन, जब उसको लगातार खाया जाए, एक रोज ही खा रहे हो आप, ठीक है ना, ये नहीं कभी कभार खाने का अलग बात है, रोज ही खा रहे हो, एक टाइम पे भूख लगी समोसा ही खाए चले जा रहे हो, भूख लगी तो मोमोज ही खाए चले जा रहे हो रोज, है ना। और to those considered unhealthy to consume at all, और या उनको कहा जाता है कि खा लो तो बिल्कुल ही अनहेल्दी है, नुकसान करेगा ही करेगा, वो सब किसमें आते हैं, जंक फूड में आते हैं। The term was coined by Michael Jacobson in 1972 में पहली बार इसको किसने कहा था, माइकल जैकॉब्सन ने इस टर्म को दिया था।
क्लियर है? अब व्हाट जंक फूड कंटेन, ठीक है, तो इसके अंदर होता क्या क्या है? सैचुरेटेड फैट है ना, हमें क्या चाहिए होता है? अनसैचुरेटेड, ठीक है। सॉल्ट बहुत ज्यादा होता है, शुगर बहुत ज्यादा होता है, लिटिल और नो फ्रूट, फ्रूट नहीं होंगे या ना के बराबर होंगे, या वेजिटेबल नहीं होती है, डाइटरी फाइबर्स नहीं होते इनके अंदर। Common junk food include salted snack food, chips, crisps, candy, gums, most sweet dessert. Dessert पता है क्या होता है? अभी तुम लोग ये भी नहीं पता, जितनी हमारे पास आइसक्रीम आ रही है ना बाहर आजकल, जो हम लोग खाते हैं आइसक्रीम, है ना, किसी ब्रांड का नाम नहीं लूंगा, कौन आती है, कप्स आते हैं, वो सब डेजर्ट्स कहलाती हैं। क्या कहलाती हैं? डेजर्ट्स कहलाती हैं, ठीक है। उसकी भी अपनी कहानी है, हम लोग उसको आइसक्रीम के तौर पे जानते हैं ना। फ्राइड फास्ट फूड, जो फास्ट फूड भुना हुआ होता है, कार्बोनेटेड बेवरेजेस जैसे सोडा वगैरह है, कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह है, as well as alcoholic beverages, ये सब जंक फूड के अंदर काउंट होते हैं। Junk foods are high in sugar, इनके अंदर चीनी बहुत ज्यादा होती है, मिनरल्स बहुत कम होते हैं एंड विटामिन बहुत कम होते हैं। While it is loaded with calorie, और उसके अंदर कैलोरी है ना, खा लो तो मोटापा फिर बहुत जल्दी चढ़ता है, कैलोरी बहुत ज्यादा होती है। क्लियर है? अब बात करें इल इफेक्ट, ये हमारा मेन हेडिंग भी थी, तो हमने समझ लिया जंक फूड क्या होता है <coughs> और इसके अंदर क्या क्या चीजें पाई जाती हैं। इसके इल इफेक्ट देख लो, अब इल इफेक्ट भी अनहेल्दी वाले सारे लिख लो। Junk food is made using a lot of saturated fat, इसके अंदर बहुत ज्यादा सैचुरेटेड फैट होता है। सच फैट्स आर अनहेल्दी, ये अनहेल्दी होती है, and on digestion can release a lot of toxin into your body. Saturated fat होता है और ये टॉक्सिन रिलीज करते हैं डाइजेस्ट होने पर, जब बॉडी हमारा तोड़ेगी इसको तो इसके अंदर टॉक्सिन रिलीज होते हैं। Your body get food but not healthy food, तुम्हारी बॉडी को खाना तो मिल रहा है बट हेल्दी खाना नहीं मिल रहा है। Junk food is sometime made using ingredients that are not very clean, कई बार ऐसी चीजों से बनता है जो साफ सुथरा नहीं है, है ना। बाहर जो खाना बनाने वाले होते हैं कहाँ इतना हर जगह साफ सफाई रखता है, हर कोई नहीं रखता, ठीक है। This can in the long run spoil your stomach, liver और इंटेस्टाइन, और ये लॉन्ग रन में बहुत लंबे समय से अगर खा रहे हो तो आपका पेट, लीवर और इंटेस्टाइन को डैमेज कर सकता है, है ना। मैंने एक बार पहले उदाहरण दिया था गोलगप्पे वाला, ठीक है, फिर दूंगा तो कुछ बच्चे कहेंगे सर बस करो, खाने का मन नहीं करेगा। Okay, junk food does not contain much nutrient, उसका न्यूट्रिएंट नहीं होता, so person having such food are prone to illness. जो जंक फूड खा के ही जिंदगी बिता रहा है उनको बीमारियां बहुत जल्दी लग जाएंगी, प्रोन टू इलनेस, इलनेस होने की संभावना बहुत ज्यादा रहेगी उनको। Continuous eating of junk food result in release of free radical which are the chief factor for ageing effect. ये लोग क्या रिलीज करते हैं? फ्री रेडिकल निकालते हैं अपने अंदर से, जिससे कि बुढ़ापा जल्दी आता है। Eating junk food regularly leads to increase risk of obesity, मोटापा बढ़ने की संभावना रहती है। कुछ अदर इफेक्ट, ठीक है, कार्डियोवास्कुलर डिजीज, हार्ट की बीमारी, टाइप टू डायबिटीज, डायबिटीज हो जाएगी, non alcoholic fatty liver disease, एक अल्कोहल की वजह से फैटी लिवर होता है और एक बिना अल्कोहल के फैटी लिवर हो जाता है, तो वो हो जाएगा यहाँ पर। कुछ कैंसर होने की संभावना रहती है। Junk food high in sodium can lead to increase headaches and migraine, इनके अंदर सोडियम बहुत ज्यादा होता है जिसकी वजह से सरदर्द और माइग्रेन हो सकता है।
Junk food high in carbohydrate and trigger outbreak of acne. इनके अंदर कार्बोहाइड्रेट बहुत ज्यादा होता है ना। कुछ बच्चे जो अभी इस एज में होंगे, लड़के और लड़कियां, देखो एक्ने मुहासे सुन लो, इनके अंदर कार्बोहाइड्रेट बहुत ज्यादा होता है, जिसकी वजह से मुहासे निकलने लगते हैं। तो जिनको दिक्कत है वो कम करें ये। Eating excessive amount of junk food may increase your risk of depression. अगर बहुत ज्यादा खाओगे तो आपका डिप्रेशन आने की संभावना, क्योंकि हेल्दी तो खा ही नहीं रहे हो, बॉडी उससे लड़ ही नहीं पाएगा, छोटा मोटा डिप्रेशन आएगा, खटाक से आपको डिप्रेशन पकड़ लेगा। द कार्ब मतलब carbohydrate and sugar in fast food, fast food can lead to dental cavity, दांत खराब होने की संभावना बढ़ जाएंगी, ठीक है। Fried food are filled with trans fat which raise LDL cholesterol level. Trans fat है ना, वही तेल बार बार भुना जा रहा है, तला जा रहा है, वही तेल तेल बार बार तेल खोल रहा है, उसमें तला जा रहा है, ट्रांस फैट बन जाता है, एलडीएल कोलेस्ट्रॉल लेवल बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा। Fast food is filled with empty carbohydrate, है ना, which can lead to increase blood sugar and insulin resistance, ठीक है ना। एम्प्टी कार्बोहाइड्रेट की क्वांटिटी इसके अंदर बहुत ज्यादा होती है, तो जिसकी वजह से क्या हो जाएगा, ब्लड का शुगर बढ़ेगा, इंसुलिन रेजिस्टेंस बढ़ जाएगी। इंसुलिन रेजिस्टेंस क्या होता है, इंसुलिन हमारी बॉडी, इंसुलिन का इफेक्ट नहीं आएगा हमारी बॉडी के ऊपर। इंसुलिन क्या करती है, ब्लड ग्लूकोज को कम कर देती है, होगा नहीं। Increase sodium level can lead to your body retaining excessive water. Sodium बढ़ जाएगा तो वाटर बढ़ेगा, लीडिंग टू ब्लोटिंग, शरीर फूलने लगता है, थोड़ा सा फूला फूला सा लगता है। तो ये सारे साइड इफेक्ट हैं जो तुम्हें याद हो जाए, चाहे एक तरफ से काउंट करके दस कम से कम याद कर लो, पांच नंबर के हिसाब से सफिशिएंट है। मैं हर बार ही बताता हूं, आंसर्स को पॉइंट में लिखना है। आंसर को किसमें लिखना है, पॉइंट में। नाउ चौथा हेडिंग आती है हमारे पास, फूड फोर्टिफिकेशन। क्लियर है यहां तक बातें, बात समझ में आ रही है? अब देखो क्या है फूड फोर्टिफिकेशन। फूड फोर्टिफिकेशन का मतलब समझा दूं पहले मैं। फूड फोर्टिफिकेशन, हम अब ये चाह रहे हैं कि हम आलू खाएं, आलू मतलब पोटैटो। क्या होता है इसके अंदर सबसे ज्यादा, पोटैटो के अंदर सबसे ज्यादा क्या पाया जाता है, कार्बोहाइड्रेट। इसके अंदर सबसे ज्यादा क्या पाया जाता है, कार्बोहाइड्रेट। अब हम ये चाहते हैं कि हम लोग आलू खाएं, आलू खाकर ही हमको कार्बोहाइड्रेट भी मिल जाए, विटामिन भी मिल जाए, ठीक है ना, हमें मिनरल्स भी मिल जाए, हमें प्रोटीन भी मिल जाए, एक ही के अंदर सब कुछ आ जाए। तो अगर हम किसी तरीके से फूड के अंदर का न्यूट्रिएंट्स को इंक्रीज करते हैं, कैसे होता है ये हाइब्रिडाइजेशन वगैरह टेक्निक है, अपना जेनेटिकल इंजीनियरिंग टेक्निक है, इस सब टेक्निक का हम लोग अप्लाई करते हैं, तो एक आलू के अंदर हम लोग न्यूट्रिएंट्स की वैल्यू को बढ़ा रहे हैं, कार्बोहाइड्रेट के साथ साथ और सारी चीजें भी ऐड करने की कोशिश करते हैं। यही कहलाता है फूड फोर्टिफिकेशन, यानी कि एक चीज के अंदर सारे गुण आ जाएं, ठीक है। बस आलू खाएं और हमें सब मिल जाए, protein, fat, nutrient, mineral, vitamin सब मिल जाए, ठीक है। बात समझ में आ गई?
चलते हैं आगे, क्या कह रहा है, food fortification is defined as the practice, ये एक ऐसी प्रैक्टिस है of adding vitamin and minerals to commonly consumed food during processing to increase their nutritional value. जिस समय हम उसे प्रोसेस करते हैं, ठीक है, तो जिस समय हम उसे प्रोसेस कर रहे हैं तो किसी तरीके से हम लोग, ये एक ऐसी प्रैक्टिस है, ऐसी प्रैक्टिस कह लो, मतलब ऐसा तरीका है जिसमें हम किसी तरीके से विटामिन और मिनरल्स को ऐड करते हैं फूड के अंदर, ठीक है, टू जिससे कि उसकी न्यूट्रिशनल वैल्यू इंक्रीज कर जाए। जब विटामिन मिनरल्स प्रोटीन्स वगैरह ऐड कर देंगे तो उसकी न्यूट्रिशनल वैल्यू इंक्रीज कर जाएगी, ठीक है। It is a proven safe and cost effective, ये काफी प्रूवन है, मतलब सेफ है और कॉस्ट सस्ता भी होता है, और प्रूवन मतलब कि प्रूव किया हुआ है। स्ट्रेटजी रणनीति है for improving diets and for the prevention and control of micronutrient deficiency, और ये काफी बेटर है जिससे कि माइक्रोन्यूट्रिएंट डेफिशिएंसी को हम लोग प्रिवेंट कर सकते हैं और रोक सकते हैं। It is identified as a study by W H O, ठीक है, and F A O for decreasing the incidence of nutrient deficiencies at the global level. इसको एक तरह से यूं कह लो कि डब्ल्यू एच ओ की मान्यता मिल चुकी है, हम लोग ऐसा करते हैं, ठीक है। The most common fortified foods are, सबसे ज्यादा किसको फोर्टिफाई किया जाता है? सीरियल्स को, दालों को, या सीरियल बेस्ड प्रोडक्ट, या उनसे कोई प्रोडक्ट बना हुआ, दूध को, या दूध के प्रोडक्ट होते हैं, fat, oil, accessory food item, जो फूड आइटम है एक्स्ट्रा मिर्च मसाले वगैरह पड़ते हैं, टी और दूसरे बेवरेजेस वगैरह है जो हम पी रहे हैं, इन्फेंट फार्मूला यानी कि जो बच्चों का दूध होता है। अब ये बातें कुछ बच्चों को समझ में नहीं आ रही हो कि ये क्या बात हो गई, तो समझो बात को, मैं बताता हूं। कॉमनली फोर्टिफाइड फूड, नमक खाते हैं हम लोग, ठीक है, उसके अंदर अब क्या मिलके आता है खूब सारा आयोडीन, और अब आयरन भी आने लगा है, यानी नमक डालोगे तो आपको साथ साथ में आयरन भी मिलेगा, है ना, आयरन भी ऐड कर दिया गया। आप गेहूं खा रहे हो, मेज खा रहे हो, उसमें आपको आयरन, उसका मेनली क्या होता था, कार्बोहाइड्रेट होता था, लेकिन अब iron, folic acid, B vitamin, vitamin A, zinc, ये सब चीजें आपको मिलेंगी। कुकिंग ऑयल्स एंड फैट, ठीक है ना, जो कुकिंग ऑयल एंड फैट है उसमें विटामिन ए और डी को ऐड कर दिया गया है। शुगर के चीनी खाओ विटामिन ए मिलेगा आपको, ठीक है। कॉन्डिमेंट सॉसेस खाओगे उसमें आयरन मिलेगा। मिल्क के अंदर विटामिन ए और डी डाल दिया गया है। कॉम्प्लीमेंट्री फूड जो होते हैं उसमें iron, folic acid, vitamin B और विटामिन ए, जिंक वगैरह डाल दिया गया है। अच्छा ये तो हो ही गया। सॉल्ट के अंदर आयोडीन है, फ्रूट जूस के, फ्रूट जूस में कैल्शियम डाला जा रहा है, ठीक है, कैल्शियम ऐड किया जाता है जिससे कि, तो यही है fortification of food. हम लोग उनके अंदर कुछ न्यूट्रिएंट्स मिला देते हैं, ठीक है, और जो चीज हमारे पास आ रही है जिससे कि वाटर और टूथपेस्ट विद फ्लोराइड, जो पानी है या टूथपेस्ट है उसके अंदर हम लोग क्या मिला देते हैं, फ्लोराइड मिला देते हैं, ठीक है। आटे के अंदर फॉलिक एसिड ऐड किया जा रहा है, ठीक है, ब्रेड के अंदर नियासिन को ऐड किया जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर चीजों के अंदर जब प्रोसेस कर रहे हैं, मतलब पैकिंग के टाइम पे या किसी टाइम पे हम लोग उसके अंदर कुछ ना कुछ चीज ऐड कर देते हैं। तो यहाँ पर अभी जो मैंने स्टार्टिंग में एक बात बोली थी कि हाइब्रिडाइजेशन वाला, वो यहाँ पर नहीं किया जाता है। हाइब्रिडाइजेशन वाला टेक्निक आएगी जेनेटिकली मॉडिफाइड में, आगे पढ़ेंगे। यहाँ पर हम लोग क्या है, मान लो हमने आटा पैक किया, आटा पीसा पैक कर रहे हैं बेचने के लिए, तो उसके अंदर हम लोग क्या मिलाएंगे, फॉलिक एसिड मिला देंगे। उससे क्या, जब आटा खाएगा इंसान तो उसको फॉलिक एसिड मिलता रहेगा। तो यहाँ पे हम चीजों को मिला रहे हैं जिससे कि फोर्टिफिकेशन हो जाए, एक्स्ट्रा न्यूट्रिएंट मिले इंसानों को। क्लियर है बातें? यहाँ पर हाइब्रिडाइजेशन और, आ, जेनेटिक इंजीनियरिंग नहीं की जा रही है। क्लियर है, बात समझ में आ गई? ओके। अब न्यूट्रिटिव एंड कैलोरिफिक वैल्यू, पांचवा पार्ट आता है न्यूट्रिटिव एंड कैलोरिफिक वैल्यू। मतलब यहाँ पे सिंपल सी बात है, कोई चीज खाएंगे तो उससे हमें क्या-क्या न्यूट्रिशन मिलता है और कितनी उसकी कैलोरिफिक वैल्यू होती है। तो कुछ खास खास फूड के बारे में हमने यहाँ पर डाटा निकाला हुआ है, ठीक है, वही तुमको पढ़ लेने हैं बस, उससे ज्यादा यहाँ पे पढ़ने की जरूरत नहीं है। तो कह रहा है फूड, फूड क्या होता है? Food is any substance consumed to provide nutrition support. Food कोई भी वो चीज है जिसको हम क्यों खाते हैं, जिससे कि हमारी बॉडी का न्यूट्रिशनल सपोर्ट पूरा हो सके, न्यूट्रिशनल कंटेंट पूरा मिल सके, ठीक है, किसी भी ऑर्गेनिज्म को। Food is usually of plant, ये प्लांट का बना हुआ हो सकता है, एनिमल्स का हो सकता है, फंगल ओरिजिन का हो सकता है, and contains essential nutrients such as carbohydrate, fat, protein, vitamin और मिनरल्स, ठीक है ना। फूड क्या होता है? जनरली प्लांट हो सकता है, एनिमल हो सकता है, फंगस हो सकता है, या कोई इसेंशियल न्यूट्रिएंट हो सकता है, सॉरी प्लांट, एनिमल और फंगल ओरिजिन का हो सकता है, मतलब इनके बने हुए हो सकते हैं जिनके अंदर ये मेन मेन तत्व पाए जाते हैं। या these are the substance, substances is ingested, ingested मतलब खाए जाते हैं बाय एन ऑर्गेनिज्म। ये वो सब्सटेंस है जो ऑर्गेनिज्म के द्वारा इंजेस्ट किए जा रहे हैं, खाए जा रहे हैं, एंड एसिमिलेटेड और इस्तेमाल में लाए जाते हैं बॉडी के द्वारा by the organism cells to provide energy, maintain life and stimulate growth, जिससे कि उनको एनर्जी मिलती है, उनकी लाइफ बनी रहती है और उनकी ग्रोथ होती रहती है। अब खाने को अगर हम बात करें तो कई तरीके से हमने डिवाइड किया हुआ है। केमिकल नेचर के हिसाब से हमने यहाँ डिवाइड किया हुआ है, ठीक है, बाय केमिकल नेचर खाना क्या हो सकता है, कार्बोहाइड्रेट हो सकता है, protein, fat, vitamin, carbohydrate containing हो सकता है, या ऐसा हो सकता है जिसके अंदर सारे पाए जाएं। By function in the body, function body में काम क्या करते हैं, या तो एनर्जी देंगे, या बॉडी को बनाएंगे, या प्रोटेक्ट करेंगे हमें। केमिकल प्रॉपर्टी के हिसाब से ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक खाना हो सकता है। मास के हिसाब से मैक्रो और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हो सकता है। ओरिजिन के हिसाब से प्लांट फूड हो सकता है, एनिमल फूड हो सकता है। न्यूट्रिशन के हिसाब से बारह कैटेगरी आती है इसकी, ठीक है, कि क्या क्या इसकी वो रहेंगी करके। अब आगे आते हैं, जैसे यहाँ पे कुछ खास खास मैंने ले लिए हैं, जैसे कि पर्ल मिलेट, शॉर्गम, राइस। तो तुम लोग जैसे राइस का याद कर लोगे, वीट का याद कर लोगे, मेज का याद कर लोगे, ठीक है ना। क्या क्या है उसके अंदर, राइस के अंदर प्रोटीन, क्या क्या याद करना है, प्रोटीन, फैट, एस्ट को छोड़ दोगे, एनर्जी, है ना, कैलोरिक वैल्यू, प्रोटीन, फैट, और क्या देख लोगे, कैल्शियम, आयरन, मेन मेन चीजें केवल खास खास चीजों की। राइस सबकी याद मत करना, राइस, वीट, मेज जो खास खास आपने उनकी याद करोगे। पल्सेस एंड सीरियल, ठीक है, जैसे बंगाल ग्राम या बंगाल ग्राम दाल, या काउ पी है, फील्ड बीन है, ग्रीन ग्राम है, हॉर्स ग्राम है, lentil, mouth bean, pea green है, पी ड्राई, राजमा, राजमा का देख लोगे, सोयाबीन का देख लोगे। तो मैंने कहा जो खास खास है उनका ही पढ़ना है कि उसके अंदर कितनी एनर्जी मिलती है खाने से, क्या क्या चीजें हैं, सारे याद करने मत बैठ जाना। यहाँ से अपनी एक लिस्ट निकाल लेना, क्योंकि मैंने सेपरेट नहीं किया, मैं कुछ आठ दस देना चाहता था, लेकिन वो लिस्ट निकालना अभी पॉसिबल नहीं था मेरे लिए, तो मैंने सब एक साथ दे दिए हैं, खास खास बताता जा रहा हूँ। अब जैसे यहाँ पर क्या ले लोगे, पालक, ब्रोकली, बथुआ, ये तो पालक तो बहुत ही कॉमन हो गया, ब्रोकली भी कॉमन, कैबेज, इनकी ये चीज़ें याद करोगे। मेन मेन क्या, कार्बोहाइड्रेट, फाइबर, शुगर और विटामिन ए देख लोगे, प्रोटीन देख लोगे, है ना, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, फैट, कैलोरी, ये तीन चार चीजें इनकी क्या करोगे, याद करोगे। बाद बाकी जो एक्स्ट्रा है वो भी याद करना चाहोगे तो याद कर लोगे। क्लियर है। कुछ खास खास फ्रूट्स हैं, ये ड्राई फ्रूट्स की बात हो रही है, रेजिन्स है ना, जब किशमिश वगैरह होती है, एप्रिकॉट्स, प्रून्स, फिग, आलमंड, बादाम आ गया, काजू आ गया, पीचेस, वालनट, अखरोट आ गया, पीनट आ गया, मूंगफली के दाने, है ना, एप्पल आ गया, डेट्स, खजूर आ गया, पिस, पिस्ता आ गया। ठीक है, तो उसमें क्या क्या याद करना है, ये दो हाफ कप और 100 ग्राम की बात हो रही है, कितनी कैलोरी है, कितना प्रोटीन है, ठीक है, और फैट हो जाएगा, फाइबर आ गया, कैल्शियम आ गया, ठीक है। देन यहाँ पर हमारे पास आयरन, पोटेशियम और ग्लाइसेमिक इंडेक्स है, तो ग्लाइसेमिक इंडेक्स को छोड़ दोगे, मेन मेन चीजें केवल याद रखनी है। अब आगे हमारे पास और एक दे दिया मैंने, फ्रूट्स में बात करें, जैसे कि एप्पल है, बनाना है, उसके बाद आ जाएगा अपना ग्रेप, फिर गुआवा, अमरूद आ गया, कीवी आ गया, खास खास याद मैंगो जो हम लोग, ऑरेंजेस आ गया, ठीक है, वाटरमेलन आ गया, जो हम लोग रोजमर्रा में हम लोग अक्सर खा लेते हैं, उनका ही याद करना है, सबका याद करना है, मत बैठ जाना एग्जाम्पल देने के लिए। क्लियर है बातें? ठीक है। मिल्क का कर लोगे, cow milk, protein, fat, lactose, calcium, energy, buffalo milk और ह्यूमन मिल्क आ गया, ये कंपैरिजन आ गया। मीट की बात करें तो क्वेल छोड़ देना, क्वेल एक पंछी होता है छोटा सा। ब्रॉयलर चिकन, ब्रॉयलर कौन सा होता है, सफेद मुर्गे जो मार्केट में अवेलेबल हैं, और डक मीट, डक मीट विदेश में ज्यादा चलता है तो उसका दे रखा है यहाँ पर। तो ब्रॉयलर का ध्यान देख लो कितनी कैलोरी मिल रही है, ठीक है, कितना वाटर है उसके अंदर, कितनी प्रोटीन है, कितना फैट है, वगैरह वगैरह सारी बातें यहाँ पर दे रखी हैं। क्लियर है बातें? और ये हमारा लेक्चर आज का खत्म हो जाता है। बात समझ में आ गई, क्लियर है? तो ये था हमारा आज की बातें, आज के लेक्चर की बातें। तो आज का मैंने बताया ना, चीजें तुम लोगों को सब पता होंगी, कुछ थोड़ा बहुत डाटा था जो धीरे धीरे करके तुम्हें याद करना है और उनको पढ़ना है और समझना है, ठीक है। बात बाकी ये मेरा नंबर है, मैं अवेलेबल हूं हर समय, कोई क्वेरी है किसी चीज को लेकर, ठीक है, कोई पूछना चाहते हो, और ये अपना ऐप सब जानते हैं इसके बारे में अब, ठीक है। तो पढ़ाई करें, ठीक है, चाहे यूट्यूब से करें चाहे ऐप से करें, रिवीजन जरूर करें, रिवीजन बहुत जरूरी है, ठीक है ना। रिवीजन करोगे तो चीजें बहुत आसान हो जाएगी। क्लियर है, ठीक है ना। और मेरे नोट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया होता है, बहुत से बच्चे अभी भी कंफ्यूज रहते हैं कि सर नोट्स कहां से मिलेंगे। डिस्क्रिप्शन देखो भाई, जिसको नहीं पता है चार दोस्तों से पूछो भाई यूट्यूब का डिस्क्रिप्शन कहां है, ठीक है, डिस्क्रिप्शन सबका लिंक रहता है। क्लियर है बातें? ओके, तो पढ़ाई करोगे, रिवाइज करोगे, गुड, ऑल द बेस्ट।